Hello friends, good morning, I am here with a new video. तो फ्रेंड्स, आज हम सभी आर आई ईज के बारे में बात करेंगे और एन ई आर आई के बारे में बात करेंगे और अंत में बात करेंगे हम Prarambh Jhajjar, उसके बारे में बात करेंगे क्योंकि वहाँ से भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम आर आई अजमेर की बात करते हैं। तो जहाँ अजमेर में आप लोगों ने भी बात की, मैंने भी बात की, कल फिर बात की मैंने, तो अजमेर वालों ने कह दिया कि सर ये 18 से पहले किसी भी तरह संभव नहीं है और 19 भी हो सकती है। तो अजमेर वालों की बात तो हो गई ये कि ये 18 से पहले संभव नहीं है, 19 को बीएड, 2 ईयर बीएड और एमएड के जो, जो सिलेक्शन लिस्ट है, एमएड की और 2 ईयर बीएड की सिलेक्शन लिस्ट है और वेटिंग लिस्ट आ सकती है, यानी 18 और 19, 18 या फिर 19 जनवरी, ठीक है। अब आगे चलें तो आगे है candidates applied for BEd in N E R I E Shillong can now log in and download the rank card. तो इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो इन्होंने शिलोंग वालों ने यहाँ ये लिख तो रखा है, लेकिन इससे कोई मतलब नहीं है आपको। आपको मैंने जो कल 20 जनों की लिस्ट डाली थी उसमें, तो आप लोगों को जो फी सबमिट करने के लिए कह रखा है, तो आप अपनी फ़ी एस बी आई कलेक्ट के थ्रू जमा करा दीजिए, ठीक है। तो आप अपनी फ़ीस सबमिट कर दीजिएगा, जिससे क्या आपका एडमिशन पक्का हो जाए। नहीं तो फिर आप फीस सबमिट करें नहीं करेंगे तो आपका एडमिशन है वो, आपका जो अभी सिलेक्शन लिस्ट में प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट में नाम है तो वो इसको फिर कैंसिल कर देंगे, फिर अगले कैंडिडेट्स का, अगले कैंडिडेट्स के नंबर आ जाएंगे। जो अगर आप 5 जने नहीं जाएंगे, 10 जने नहीं फीस सबमिट करेंगे, तो फिर आगे वाले कैंडिडेट्स का नंबर आ जाएगा जो आपके बाद में है, पीछे खड़े हैं। चलिए आगे बात करते हैं आर आई भुवनेश्वर की। तो भुवनेश्वर से जो बात आ रही है दोस्तों वो ये है कि वहाँ भुवनेश्वर में सीटें फुल हो चुकी हैं, वहाँ अब आपके लिए कोई चांस नहीं है, ऐसी खबर वहाँ से आ रही है। कोई एक आध सीट कोई होगी, क्योंकि आप तो जानते हैं कल उनका कन्वेकेशन वो आप जानते हैं वहाँ कल आपका ओरिएंटेशन प्रोग्राम भी हो चुका है, सॉरी कन्विक्शन प्रोग्राम बोल गया, तो आपका ओरिएंटेशन प्रोग्राम हो गया है। तो अब वहाँ उम्मीदें कमी हैं, नहीं है ये मान लीजिए आप। अब आर आई मैसूर की बात करते हैं तो मैं, मैंने मेरे जो श्रीविया है एक सब्सक्राइबर, उन्होंने मेरे को कहा था सर मैसूर में कोई सीट बची है कि नहीं, तो कल हमने मैसूर भी बात की। तो मैसूर से हमने बात की तो उन्होंने प्रामाणिक जानकारी बताई, ऑथेंटिक।
न्यूज़ है। ऐसा उन्होंने बताया कि कोई भी सीट न तो एम एड में वैकेंट है और न बी एड में वैकेंट है। तो ये आपकी जानकारी की थी, जानकारी के लिए था। मैंने चार आर आईज की जानकारी दे दी। भोपाल के लिए मैंने बता दिया था कि भोपाल में तो एडमिशन प्रोसेस एकदम पूरा हो चुका है और वहाँ तो आपको जो करना था वो ये करना था कि आपकी जो कोई जो पुराने स्टूडेंट्स है उनकी बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी से कोई मार्कशीट आई है, उसमें कुछ विसंगति हो, कोई गलती हो तो वो आप सुधार करवा लीजिए, बस इसके अलावा कोई जानकारी वहाँ से नहीं है। अब बात है Prarambh Jhajjar की, मैं ये बात कर लेता हूँ, मैं सिलसिलेवार सब बात करता हूँ, सारी बातें हो गई, सभी आर आईज की बात हो गई है, तो अब Prarambh Jhajjar की बात भी हमें कर लेनी चाहिए। चलिए झज्जर की तरफ चलते। Prarambh Jhajjar, तो हम ये देखिए यहाँ इंस्टीट्यूट है और Prarambh Jhajjar आपको आर आई अजमेर नजर आ रहा है, ये देखते जाइएगा। यहाँ ये हो गया अजमेर, ये हो गया भोपाल, आर आई भुवनेश्वर, ये मैसूर और ये N E RIE Shillong. तो Prarambh Jhajjar कहाँ, ये है Prarambh Jhajjar, ठीक है ना। तो ये Prarambh Jhajjar भी सी ई के थ्रू ही अपने इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेता है। चलिए इसको देख लेते हैं अपन, ये क्या कह रहा है। तो यहाँ कोई नई जानकारी है कि नहीं, तो आपको यहाँ जानकारी मिलती है Prarambh Jhajjar से। तो वैसे मैंने डाउनलोड कर ली है, लेकिन आपको फिर भी खोल के बताऊंगा कि आप ऐसे इसको खोल सकते हैं, ये और कहीं दूसरी साइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है। सुबह सुबह देरी लग रही है खुलने में, लेकिन फिर भी चलिए मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। चलिए खुल गया है, खुल गया है, थोड़ा लेट खुला है। State Institute of Advance Studies in Teacher Education, ये देखिए, ये Prarambh Jhajjar का सीन है, या मनोहर लाल जी खट्टर हैं, ये स्वागत हो रहा है, ये देख रहे हैं। तो आप लोग बहुत से जो प्रारंभ वाले तो एडमिशन ले चुके हैं, उनके सब कुछ हो चुका है, लेकिन वो वेरिफिकेशन नहीं हुआ। ये देखिए यहाँ चल रहा है notice post Covid reopening of the institute, ये देखो पट्टी चल रही है, देख रहे होंगे आप, opening of the institute in physical mode phase second, इसका नोटिस आया हुआ है। तो मैंने सोचा आपको ये भी बताना ज़रूरी है, क्योंकि Prarambh Jhajjar, प्रारंभ वाले भी मुझसे जुड़े हुए हैं, तो मैंने ये इस ये पहले से ही डाउनलोड कर रखा है आप लोगों के लिए। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, सीधा ही दिखा देता हूँ ये नोटिस क्या है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे नोटिस है, ये चौ ये चौदह तारीख को निकला है, ठीक है, date fourteen of January, post Covid reopening of institute in physical mode phase second. अब आप इसको, मैं आपको थोड़ा पढ़ के सुना देता हूँ, वैसे तो आप भी, आप भी पढ़ के पढ़ लेंगे, लेकिन मैं फिर भी थोड़ा सा आपको पढ़ के बता देता हूँ।
Classes of B S C B Ed, ये पहला पढ़ रहा हूँ, classes of B S C B Ed both P C M and C B Z third semester and fifth semester will be held in physical face to face mode eighteenth, कब से? एटीन्थ जनवरी 2021 मंडे। यानी जो B S C B Ed की क्लास है, पीसीएम हो चाहे सीबीजेड हो, उनका थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर है वह अब फिजिकल मोड में आमने सामने फेस टू फेस मोड, यानी क्लासेज उनकी भौतिक रूप से शुरू हो जाएंगी। कब से? 18 तारीख से, 18 जनवरी से, सोमवार से शुरू हो जाएंगी। तो जो यहाँ जिनका एडमिशन हुआ है वो, वो भी ध्यान रखें, ये तो थर्ड सेमेस्टर पुराने वाले स्टूडेंट्स हैं जिनका थर्ड सेमेस्टर है, तो इसको तो ये फेस टू फेस कक्षाएं शुरू हो जाएंगी 18 जनवरी से, यानी दो दिन बाद। दूसरा पॉइंट देखते हैं, currently classes of B A B Ed first semester, ये आपके काम की बात है जो अभी एडमिशन लिए हैं, third semester and fifth semester and B A B Ed B S C B Ed both P C M and C B Z seven semester will run in only online mode till further instruction. तो ये बी ए बी एड की कक्षाएं हैं, फर्स्ट सेमेस्टर की हैं जो अभी नए एडमिशन लिए हैं, थर्ड की, फिफ्थ की, ये ओ, ये और सेवन सेमेस्टर की will run in only online mode till further instruction. ये है अगले आदेशों, अगले निर्देशों तक ऑनलाइन मोड में ही ये कक्षाएं संचालित होंगी। यानी तीसरे और पांचवें सेमेस्टर को छोड़कर ये जो B S C B Ed का बताया है, बहुत P C M C B Z, इनको, इनको छोड़ करके बाकी जो कक्षाएं हैं, है ना, तो वो बी ए बी एड की तो पहला, तीसरे और पांचवें सेमेस्टर की है ना, और सातवें सेमेस्टर की, यानी सारी ही ऑनलाइन बोर्ड में जाएंगी बी ए बी एड के तो ये, ठीक है। लेकिन B S C B Ed both P C M and C B Z सातवां सेमेस्टर है वो ऑनलाइन ही चलेगा। ये सिर्फ सातवें सेमेस्टर की बात यहाँ पे की गई। चलिए आगे वाले में चलते हैं। Third, the physical verification of the documents for the students of B A B Ed first semester will be carried out at and when they report to institute physically after issue issuance of further notice. Physical verification of documents for B A B Ed first semester will not happen on 15 January. तो ये कह दिया इन्होंने, कहा है कि जो फिजिकल वेरिफिकेशन, भौतिक सत्यापन है आपके डॉक्यूमेंट्स का, B A B Ed first year वालों का भौतिक सत्यापन फर्स्ट सेमेस्टर वालों का, will be carried out out and when they report. दो जब आप इंस्टीट्यूट में रिपोर्ट करेंगे भौतिक रूप से, आप खुद जाएंगे, तब वो आपके भौतिक सत्यापन फिजिकल वेरिफिकेशन आपके डॉक्यूमेंट्स का हो जाएगा। फिजिकल वेरिफिकेशन है B A B Ed first semester वालों का, वो 15 जनवरी को नहीं हो रहा है, ऐसा ये कह रहे हैं। Other instruction चौथा है other instruction COVID nineteen guideline will remain same as earlier notice. तो ये नोटिस आपने देख लिया है, आप मेरे साथ बने रहिए। अगर आपको जान अपडेट रहना है, आर आई के बारे में जानकारियाँ चाहिए और आर आई अगली आर आई में भी आपको पढ़ना है या आपको सी ई देनी है तो मुझसे जुड़े रहें और मेरे telegram channel पे भी आप जुड़ जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा। और आगे की सी ई देंगे तो मेरे जो प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आप मोर देन हंड्रेड वीडियोस पड़े हैं, किसके, language proficiency, teaching aptitude, Hindi and English, and आपको उसके भी रीजनिंग के भी बीस से ज़्यादा वीडियो मिलेंगे। ओके फ्रेंड्स, नमस्कार, धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ। जय हिंद।